आदर आदाब अभिनंदन, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Zoology Classes में। <clears throat> हम पढ़ रहे हैं apiculture. प्रीवियस वीडियो में हमने apiculture के इंट्रोडक्शन से लेकर social organisation, classification of honey bee, method of apiculture और इसके अलावा अप्लायंसेज ऑफ apiculture की हम हमने डिटेल स्टडी की थी। इनके अलावा हमने कल के वीडियो में life cycle of honey bee के बारे में डिस्कस किया था। आज apiculture के इस अंतिम पार्ट में हम apiculture के कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे, जैसे catching and rearing of honey bees, hive maintenance and management, products of apiculture, chemical composition of honey bee और enemies and disease of honey bee. इनकी सहायता से हम आज apiculture टॉपिक को कंप्लीट कर लेंगे। हम बात करते हैं सबसे पहले catching and rearing of honey bees, मधुमक्खियों को पकड़ना एवं इसका पालन पोषण। सबसे पहले बात करें हम कैचिंग की, तो मधुमक्खियों को स्वार्मिंग के समय पकड़ा जाता है। अर्थात आप यूँ कह सकते हो कि जब आ, इनका बेहतर एनवायरनमेंट होता है या बेहतर कंडीशंस होती है तब ये स्वार्मिंग के लिए निकलती है। और स्वार्मिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें मधुमक्खियाँ छत्ते से कुछ दूरी के लिए निकलती है और आकाश या स्काई में स्वतंत्र रूप से विचरण करती रहती है। ये प्रोसेस सामान्यतः रिप्रोडक्शन के लिए होता है, जिनमें ड्रोन और क्वीन दोनों आपस में फ्लाइट करते हैं और इस प्रकार की फ्लाइट को नप्शियल फ्लाइट कहा जाता है, जिनके दौरान कॉपुलेशन का प्रोसेस होता है और कॉपुलेशन के प्रोसेस के पश्चात मेल या ड्रोन डाइड हो जाता है और फीमेल या क्वीन अपने चैम्बर में पहुंचकर एग लेइंग का प्रोसेस स्टार्ट करती है। तो स्वार्मिंग प्रोसेस के दौरान पकड़ना मधुमक्खियों को बेहतर होता है। अतः आप इन्हें पकड़ने के लिए एक टोपीदार जाल का उपयोग कर सकते हैं, जिनमें कुछ शहद की मात्रा लगाकर इन्हें मधुमक्खियों के स्वार्मिंग के पात में रखा जा सकता है, जहां मधुमक्खियां शहद की वजह से अट्रैक्ट होकर इस टोपीनुमा जाल में एकत्रित हो जाएगी और जब काफ़ी संख्या में मधुमक्खियाँ एकत्रित हो जाती है तो इन्हें शाम के समय आर्टिफिशियल Hive या कृत्रिम छत्ते या पेटी में आसानी से स्थानांतरित किया जा सकता है। इनके अलावा अगर हम किसी प्राकृतिक Hive या छत्ते से रानी मधुमक्खी को लाकर भी नई कॉलोनी का डेवलपमेंट करा सकते हैं। इसके लिए रानी मक्खी को पुराने छत्ते या पेटी से लाकर उस पर नए छत्ते का शहद लगा दिया जाता है, जिससे वो उसे आसानी से अडेप्ट कर लेती है और अपनी सदस्य संख्या बढ़ाने लगती है। तो एक रानी मधुमक्खी को लाकर भी नए छत्ते का फॉर्मेशन करवा सकते हैं और स्वार्मिंग के दौरान मधुमक्खियों को पकड़कर भी नई कॉलोनी स्टेबलाइज करवा सकते हैं। तो रियरिंग एंड कैचिंग प्रोसेस में कैचिंग होने के पश्चात मधुमक्खियों का पालन पोषण किया जाता है। इसके लिए कुछ विशेष सावधानियां हमें रखनी पड़ती है, जो हम इस नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे, Hive मेंटेनेंस एंड मैनेजमेंट। जो मधुकोश होता है, जिसे छत्ते कहते हैं, इस मधुकोश या छत्ते का प्रबंध और इसकी मैनेजमेंट हम कैसे करते हैं या मेंटेनेंस कैसे करते हैं। तो कृत्रिम छत्ते या प्राकृतिक छत्ते की सुरक्षा एवं प्रबंध की बात करें तो हमें कुछ की पॉइंट्स का ध्यान में होना आवश्यक है। जैसे पाँच छः स्टेप में मैं कुछ प्रिकॉशंस बताऊंगा जिनके आधार पर हम आर्टिफिशियल Hive का बेहतर तरीके से मेंटेनेंस कर सकते हैं। सबसे पहले हमें उस स्थान का चयन करना चाहिए जो स्थान स्वच्छता की दृष्टि से बेहतर हो, इसके अलावा कुछ ऊपर उठा हुआ हो और प्राकृतिक शत्रुओं से बचा हुआ हो। क्यों? क्योंकि आप सब समझते हैं मधुमक्खियों के प्राकृतिक शत्रु जैसे कुछ एंट्स है, वेस्प है या अन्य प्रकार के जो इंसेक्ट्स है जिनसे मधुमक्खियों को खतरा रहता है, इनसे बचाव के लिए हमें ऐसे स्थान का चयन करना चाहिए जहां स्वच्छता के साथ-साथ हवा का बेहतर आदान प्रदान हो सके और स्थान कुछ ऊपर उठा हुआ हो, अर्थात जो धरातल है या भूतल है उससे कुछ ऊपर उठा हुआ स्थान होना चाहिए ताकि ये मधुमक्खियों के प्राकृतिक शत्रुओं से सुरक्षित रह सके। सेकंड प्रिकॉशंस की बात करें तो सबसे पहले जो भी आर्टिफिशियल Hive को मेंटेन कर रहा है उसे मधुमक्खी पालन या apiculture के बारे में संपूर्ण जानकारी होना आवश्यक है। अर्थात उसे मधुमक्खियों के स्वार्मिंग से लेकर पॉपुलेशन एवं इनकी विभिन्न गतिविधियों या कम्युनिकेशन पर अच्छी तरह से जानकारी होनी चाहिए ताकि वह छत्ते की देखभाल आसानी से कर सके। नेक्स्ट की पॉइंट की बात करें तो हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि छत्ते उस स्थान पर स्थापित होने चाहिए जहां से फूलों व पुष्पों के रूप में भोज्य पदार्थ आसानी से उपलब्ध हो सके। अर्थात आधे मील से अधिक डिस्टेंस नहीं होना चाहिए। अगर इससे अधिक डिस्टेंस या दूरी होती है तो श्रमिकों को पराग और मकरंद एकत्रित करने में परेशानी होती है या डिफ़िकल्टीज होती है और छत्ते या आर्टिफिशियल Hive में हनी का डिपोजिशन नहीं हो पाता है या आप कह सकते हैं कम होता है। तो छत्ते ऐसे स्थान पर स्थापित करने चाहिए जहां से बढ़िया क्वालिटी के पुष्प उपस्थित हो और इनकी डिस्टेंस सामान्यतः छत्ते से लगभग आधे मील से अधिक नहीं होनी चाहिए। फोर्थ की पॉइंट की बात करें तो फोर्थ की पॉइंट में हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि छत्ते के पास सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति और पानी के स्रोत अवेलेबल होने चाहिए। सनलाइट और वाटर की अवेलेबिलिटी एक आर्टिफिशियल Hive और नेचुरल Hive के लिए बहुत मायने रखती है। अगर पानी का सोर्सेज ज़्यादा दूरी पर होगा तो श्रमिकों को अधिक चक्कर लगाने पड़ेंगे और जब समर सीज़न होता है उस समय छत्ते में टेम्परेचर मेंटेन रखने के लिए जो वर्कर्स फैनिंग का प्रोसेस करते हैं, अर्थात पंख जलने का जो प्रोसेस होता है, जिनकी सहायता से ये छत्ते का आंतरिक वातावरण कम बनाए रखते हैं। और बहुत सी सावधानियां हैं जिनमें फिफ्थ पॉइंट की बात करें तो छत्ते की पालनकर्ता के द्वारा विशेष मॉनिटरिंग करनी चाहिए या आप कह सकते हैं समय समय पर आर्टिफिशियल Hive की मॉनिटरिंग करते रहना चाहिए ताकि प्राकृतिक शत्रुओं या हाइव्स के मेंबर्स में अगर कोई डिजीज़ हो तो आसानी से पता चल जाए। अतः आप यूँ कह सकते हैं इनकी क्लोजली मॉनिटरिंग होना आवश्यक है। इनके अलावा सिक्स्थ की पॉइंट की बात करें तो किसी भी Hive, चाहे वो आर्टिफिशियल हो चाहे नेचुरल हो, उसमें एक बात का विशेष ध्यान रखा जाता है कि कॉलोनी में क्वीन की संख्या सिंगल होनी चाहिए। अगर क्वीन की संख्या एक से अधिक होती है तो आर्टिफिशियल या नेचुरल Hive को नुकसान होने के बहुत चांसेस होते हैं। क्यों? क्योंकि एक से अधिक रानी मधुमक्खी छत्ते में शहद चूसने का कार्य करेगी या जो श्रमिकों के द्वारा भोज्य पदार्थ उपलब्ध कराया जाता है इन्हें अधिक मात्रा में ग्रहण करेगी, इससे पालनकर्ता को अधिक नुकसान होगा। इनके अलावा सेवंथ की पॉइंट की बात करें तो पालनकर्ता को ये विशेष ध्यान रखना होता है कि जो कॉलोनी में क्वीन होती है उसको हर एक साल में बदला जाता है, अर्थात प्रत्येक साल के पश्चात रानी मधुमक्खी को छत्ते से निकालना होता है। अगर एक साल से अधिक रानी मधुमक्खी को कॉलोनी में बनाए रखा जाता है तो इनमें एग लेइंग का प्रोसेस डिक्रीज हो जाता है, जिसके कारण सदस्यों की संख्या में वेरिएशन आ सकता है और कॉलोनी आप कह सकते हैं अनियंत्रित हो सकती है। तो इस प्रकार की समस्या से निपटने के लिए कॉलोनी में प्रत्येक साल क्वीन या रानी मधुमक्खी को बदलना आवश्यक है। इनके अलावा एक दो प्रिकॉशंस और रखी जाती है। किसी कंडीशंस में फूड अवेलेबिलिटी कम हो या फूड सोर्सेज कम हो तो छत्ते के पास में एक आर्टिफिशियल फूड आप रख सकते हैं, जैसे 100 ग्राम चीनी को 150 से 200 ml water में डिज़ोल्व करके छत्ते के पास में रख दिया जाता है, जिससे श्रमिक आसानी से भोज्य सामग्री प्राप्त कर सकते हैं। जब प्रतिकूल परिस्थितियाँ होती है या भोजन की कमी होती है तो श्रमिक मधुमक्खियाँ यहाँ से भोजन प्राप्त करके आसानी से एक कॉलोनी को नियंत्रित रख सकती है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण की पॉइंट है। इनके अलावा मैंने एक बताया कि जब गर्मी का मौसम होता है उस समय श्रमिक मधुमक्खियाँ पंखा जलने की प्रक्रिया करती है, जिसे फैनिंग कहते हैं, जो कि कॉलोनी के टेम्परेचर को मेंटेन रखता है। अर्थात कॉलोनी में टेम्परेचर बढ़ने पर श्रमिक मधुमक्खियाँ अपने विंग्स की सहायता से पंखा जलने की प्रक्रिया करते हैं, जिससे कॉलोनी का आंतरिक तापक्रम सामान्य बना रहता है। इनके अलावा भी हमें कुछ प्रिकॉशंस रखनी होती है, जैसे मधुमक्खी के चुनाव की भी हमें विशेष जानकारी होनी चाहिए। ऐसे मधुमक्खियों का चुनाव करना चाहिए या ऐसी जाति का चुनाव करना चाहिए जो जेंटल टेम्परामेंट दर्शाती हो, अर्थात मृदु स्वभाव दर्शाती हो और अधिक परिश्रमी हो, अधिक मेहनत करने वाली श्रमिक जातियां उसमें सम्मिलित हो। इस प्रकार मधुमक्खी के जातियों के चयन में भी हमें विशेष सावधानी रखनी होती है। इन सब बातों का ध्यान रखकर हम apiculture की जो एपियरी होती है इसे वेल डेवलप कर सकते हैं और हम अधिक बेनिफिट ले सकते हैं। तो Hive मेंटेनेंस एंड मैनेजमेंट में हमें इन की पॉइंट्स का विशेष ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं हम प्रोडक्ट्स ऑफ apiculture, मधुमक्खी पालन के उत्पाद। अगर हम बात करें प्रोडक्ट्स ऑफ apiculture तो सामान्यतः हमें दो महत्वपूर्ण प्रोडक्ट apiculture से प्राप्त होते हैं, जिनमें फर्स्ट है हनी या शहद और सेकंड है बी वैक्स या मधुमक्खी का मोम। फर्स्ट हनी, इससे आप सब परिचित होंगे। हनी शहद, हनी का नाम आते ही आपके मुंह में सलाइवा सिक्रीशन हुआ होगा। ये बेहद ही पौष्टिक और मीठा पदार्थ है जो हल्के सफ़ेद या पीले गहरे रंग का होता है। अगर हम शहद की बात करें तो शहद का उल्लेख विभिन्न प्राचीन साहित्यों में देखने को मिलता है और आयुर्वेद में इसे एक औषधि का दर्जा दिया गया है। औषधि का दर्जा इसलिए दिया गया है क्यों? क्योंकि ये विभिन्न डिजीज में यूजफुल होता है। जैसे जो मेल नरिश नरिश्ड पर्सन्स होते हैं या चाइल्ड होते हैं, उनमें ये बेहतर टॉनिक का कार्य करता है या शक्तिवर्धक औषधि का कार्य करता है। तो जो कुपोषित बच्चे या मनुष्य होते हैं उनमें बेहतर स्वास्थ्य के लिए ये एक इम्पोर्टेंट टॉनिक है। इनके अलावा जो डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं उनमें भी हनी को as a food stuff use में लिया जा सकता है ताकि ये आसानी से डाइजेस्ट हो सके और उन्हें न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवा सके। इनके अलावा विभिन्न प्रकार की बीमारियां जैसे टाइफाइड, कोलेरा आदि में भी हनी का महत्वपूर्ण योगदान होता है। इसके अलावा अगर बात करें हम हनी के द्वारा प्राप्त एनर्जी की, तो एक किलोग्राम हनी से लगभग 3500 किलो कैलोरी एनर्जी प्राप्त होती है। अगर हनी की बात करें हम तो एक किलोग्राम शहद से 3500 किलो कैलोरी ऊर्जा हमें प्राप्त होती है, जो विभिन्न पदार्थों से बेहतर है। अर्थात आप यूँ कह सकते हैं कि 11 से साढ़े ग्यारह लीटर दूध से जो एनर्जी हमें प्राप्त होती है वो एक किलोग्राम शहद से इजीली प्राप्त हो जाती है। और हनी डाइजेशन में भी काफ़ी आसानी से डाइजेस्ट हो जाता है। तो हनी एक महत्वपूर्ण पदार्थ है जिसका उपयोग आयुर्वेदिक के साथ-साथ विभिन्न बीमारियों में औषधियों के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट प्रोडक्ट की बात करें तो बी वैक्स, बी वैक्स की बात करें तो ये apiculture का एक सब प्रोडक्ट है या उप उत्पाद है, जिसे आप कह सकते हैं सह उत्पाद है। क्यों? क्योंकि शहद के साथ-साथ वैक्स का फॉर्मेशन भी कुछ वर्कर्स करते हैं। आपको पता होगा वर्कर्स के सोशल ऑर्गेनाइजेशन में मैंने ये बताया था कि वर्कर्स में कुछ वैक्स ग्लैंड उपस्थित होती है जो इनके एब्डोमेन रीजन में उपस्थित होती है, जिनकी सहायता से ये वैक्स का सिक्रीशन करते हैं। और ये वैक्स जो हाइव्स होते हैं उनमें जो हनी का चैम्बर होता है जिसे सुपर चैम्बर कहते हैं, इस सुपर चैम्बर को सील करने का कार्य करते हैं ताकि जो हाइव होता है वो बाहर से आसानी से सील हो जाता है और उससे शहद बाहर नहीं निकल पाता है। तो बी वैक्स एक सब प्रोडक्ट है apiculture का, जिसका उपयोग की बात करें तो इसका उपयोग विभिन्न प्रकार के कॉस्मेटिक आइटम्स में किया जा सकता है या सौंदर्य प्रसाधन में इनका उपयोग किया जाता है। इनके अलावा विभिन्न प्रकार के कॉस्मेटिक आइटम्स में बेस प्रोडक्ट या आधारी पदार्थ के रूप में किया जाता है। इनके अलावा वैक्स का प्रयोग पेंट और वार्निश के साथ-साथ, अ, विभिन्न प्रकार की कोल्ड क्रीम, सेविंग क्रीम आदि में भी इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा और विस्तृत तरीके से हम मोम के प्रयोग की बात करें तो मोम का प्रयोग हम कार्बन पेपर या विभिन्न प्रकार के इंजन्स में लब्रिकेंट जिसे स्नेहक कहते हैं, इसके रूप में आसानी से हम कर सकते हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रोडक्ट है apiculture के, शहद और बी वैक्स। शहद के फॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो शहद श्रमिक मधुमक्खियों में नेक्टर के द्वारा उत्पन्न होता है, अर्थात जो श्रमिक मधुमक्खियां अपने क्रॉप रीजन में नेक्टर कलेक्ट करके लाती है, उस नेक्टर को ये सेलाइवा ऐड करके और साथ में विभिन्न प्रकार के डाइजेस्टिव एंजाइम्स इसमें ऐड करके मॉडिफाइड कर देती है, जैसे सुक्रोज को लेव्यूलोज और डेक्सट्रिन शुगर में कन्वर्ट कर देती है। और साथ में जब ये हाइव्स तक पहुंचती है तो अपने क्रॉप रीजन में जो नेक्टर होता है जिसे मॉडिफाइड कर देते हैं, अर्थात उसमें सलाइवा और डाइजेस्टिव एंजाइम्स ऐड कर देते हैं। उसके पश्चात Hive में जाकर इसे मधु कक्ष में या हनी चैम्बर में ट्रांसफ़र कर देते हैं। और ट्रांसफ़र करते समय एक विशेष प्रोसेस होता है जिसकी सहायता से ये हनी में आवश्यकता से अतिरिक्त जल को वेपोराइज फॉर्म में बाहर निकाल देते हैं। ये क्रिया श्रमिक मधुमक्खियों के पंखों द्वारा की जाती है, जिनकी सहायता से श्रमिक मधुमक्खियां छत्ते के बाहर तेजी से अपने पंखों को हिलाती है, जिसकी सहायता से मधुकोश में शहद भरते समय आवश्यकता से अतिरिक्त जल वाष्प बनकर उड़ जाता है और मधु एक कंप्लीट कंपोजिशन में रेडी हो जाता है। इसके बाद श्रमिक मधुमक्खियां ही अपनी मोम ग्रंथियों के द्वारा मोम का स्रावण करके उन चैम्बर्स या कक्षों को या सेल्स को क्लोज कर देती है और सील कर देती है, जिसके बाद इनका उपयोग कॉलोनी के कोई भी सदस्य नहीं कर पाते हैं। तो हनी एक महत्वपूर्ण सब्सटेंसेज है apiculture का, और इसी के बेसिस पे apiculture को एक शॉर्ट इंडस्ट्री के रूप में अपनाया जा रहा है और अधिक पॉपुलर हो गया है। हम बात करते हैं Chemical Composition of honey bee, क्यों? क्योंकि ये एक महत्वपूर्ण सब्सटेंसेज है। तो इसके रासायनिक संगठन के बारे में क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि हनी बी में किस किस प्रकार के तत्व या पदार्थ मिले हुए होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करें कंपोजिशन की, तो फ्रुक्टोज जो कि शर्करा होती है ये 41% या 41% होती है। इनके अलावा ग्लूकोज 35% होती है, सुक्रोज 1.9% होती है, डेक्सट्रिन ये भी एक शुगर का टाइप है 1.5% ये होती है। प्रोटीन सब्सटेंसेज की बात करें तो ये 0.18% प्रोटीन होते हैं। मिनरल्स की हम बात करें तो ये 3.3% के लगभग मिनरल्स या खनिज लवण देखे जाते हैं, जिनमें सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम्स आदि आयंस होते हैं। इनके अलावा वाटर भी इनका मुख्य कंपोनेंट है जो 70 से 20% होता है। साथ ही इनमें विटामिन्स ए, बी और के की उपस्थिति भी देखी गई है, जिनमें विटामिन्स 0.01% के लगभग होते हैं। और इनके अलावा एंजाइम्स और पिगमेंट्स अर्थात वर्णक और किण्वकों की उपस्थिति भी इनमें देखी जाती है, जो कि 2.21% के लगभग होती है। अर्थात आप यूँ कह सकते हैं कि अगर हम केमिकल कंपोजिशन देखें हनीबी का, तो इनमें शुगर्स होती है जो कि फ्रुक्टोज, ग्लूकोज, सुक्रोज और डेक्सट्रिन या डेक्सट्रोज के रूप में उपस्थित होती है। तो ये है केमिकल कंपोजिशन हनीबी का, जिसके बारे में कई बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप यहाँ से एक ऑथेंटिक केमिकल कंपोजिशन को आप नोट कर सकते हैं और यही कंपोजिशन हनीबी में हमें देखने को मिलता है। अब बात करते हैं हम enemies and disease of honey bee. Honey bee के प्राकृतिक शत्रुओं या बीमारी की, तो हनीबी में कुछ प्राकृतिक शत्रु देखने को मिलते हैं जिनकी सहायता से ये Hive या कॉलोनी को नष्ट कर देते हैं और कॉलोनी में सदस्य संख्या कम होने या नष्ट होने पर apiculture बुरी तरह प्रभावित होता है और इसके प्रोडक्शन में हमें बहुत हानि होती है। हम बात करें मेजर एनिमी और डिजीज़ की, तो कुछ एनिमीज इनमें देखने को मिलते हैं, जैसे एकेरोन्सिया स्टिक्स, ये इसका सबसे बड़ा शत्रु है। ये एक एंट्स या चींटी होती है, अर्थात चींटी की एक प्रजाति है जिसे अकेरोन्सिया स्टिक्स कहते हैं। ये इनकी मुख्य शत्रु है। ये छत्ते में घुसकर शहद चूसने का कार्य करती है और आर्टिफिशियल Hive या कृत्रिम छत्ते में भारी मात्रा में शहद में कमी लाती है। तो अकरोन्सिया स्टिक्स जहाँ उपलब्ध होती है उनके नेचुरल हैबिटेट में आर्टिफिशियल Hive को स्थापित नहीं करना चाहिए। एक और महत्वपूर्ण शत्रु है गैलेरिया मेलोनेला। ये एक मोथ है या सलब मोथ है, ये भी एक महत्वपूर्ण शत्रु है। ये आर्टिफिशियल Hive में जाकर अंडे देने का कार्य करती है और इन अंडों से उत्पन्न लार्वा और प्यूपा शहद चूसकर आर्टिफिशियल Hive या नेचुरल Hive को नष्ट करते हैं या शहद में कमी करते हैं। तो गैलेरिया मेलोनेला जो स्लब या मोथ है, ये भी छत्ते में घुसकर छत्ते में अंडे देती है और अंडे के उपरांत जब लार्वा और प्यूपा अवस्थाएं आती है तो ये उस आर्टिफिशियल या नेचुरल Hive को पूरी तरह से नष्ट करने का कार्य करती है। इनके अलावा एक महत्वपूर्ण शत्रु है जो स्पाइडर के फॉर्म में होता है, अकेरेप एकेरेपिस वुडी। एकेरेपिस वुडी एक स्पाइडर है जो सामान्यतः हनीबी में एकेराइन डिजीज उत्पन्न करता है, अर्थात अकेराइन एक महत्वपूर्ण रोग है जिसकी सहायता से हनीबी अपनी महत्वपूर्ण गतिविधियां नहीं कर पाती है और कुछ दिनों पश्चात इनकी मृत्यु हो जाती है। तो एकेराइन जो बीमारी होती है वो एक विशेष प्रकार की मकड़ी अकेरेपिस वुडी के द्वारा होती है। इसकी उपस्थिति भी कई हाइव्स में देखने को मिलती है। तो जहाँ भी इनकी उपस्थिति हो वहाँ से छत्ते को पृथक कर लेना चाहिए या आइसोलेट कर लेना चाहिए। इनके अलावा सामान्यतः कुछ बीमारियों की हम बात करें तो इनमें हनीबी में पैरालिसिस और डिसेंट्री दो सामान्य बीमारी है जिनकी उपस्थिति में श्रमिक मधुमक्खियां दम तोड़ देती है या नष्ट होने लगती है। तो पैरालिसिस और डिसेंट्री से बचने के लिए जहां भी आर्टिफिशियल या नेचुरल Hive स्थापित किए गए हैं वहां सल्फर का घोल हम प्रयुक्त कर सकते हैं। सल्फर के घोल की कुछ सांद्रता जैसे पॉइंट वन से लेकर टू प्रतिशत के सल्फर घोल को अगर हम आर्टिफिशियल या नेचुरल Hive पर छिड़कते हैं तो पैरालिसिस और डिसेंट्री डिजीज़ में काफ़ी सहायता मिलती है। और अगर किसी श्रमिक मधुमक्खियों या अन्य सदस्यों को अगर ये बीमारी हुई है तो ऐसे सदस्यों को जल्दी से जल्दी कॉलोनी से पृथक कर देना चाहिए, अन्यथा धीरे-धीरे वे कॉलोनी के अन्य सदस्यों को भी संक्रमित करते हैं और कॉलोनी में जो हनी डिपोजिशन है उसमें भयंकर कमी देखने को मिलती है। तो ये कुछ डिजीज और एनिमीज थे जिनके बारे में हमने डिस्कस किया। इस तरह आज apiculture के चौथे पार्ट में हमने कंप्लीट apiculture का फिनोमिना या प्रोसेस देखा। I hope आपको ये apiculture के चारों लेक्चर पसंद आए होंगे। अगर आपको apiculture से रिलेटेड किसी भी एग्जाम्स में कोई डाउट है या कोई प्रॉब्लम्स है तो आप मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं इन चारों लेक्चर्स के अलावा कोई कंटेंट अगर apiculture का रह गया है तो मैं उसका सॉल्यूशन करने की कोशिश करूंगा। आपने मेरे चारों वीडियो या लेक्चर्स की सीरीज को देखा और आई होप आपको ये आसानी से apiculture का पूरा प्रोसेस समझ आया होगा। अगर आपको समझ आया है तो आप मेरे चैनल Zoologyclasses को अधिक से अधिक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और मुझे प्रोत्साहित कीजिए ताकि आने वाले दिनों में मैं apiculture के साथ-साथ सेरीकल्चर, पिसीकल्चर और लेक कल्चर के बारे में भी बेहतर कंटेंट और क्वालिटी के वीडियो बना सकूं, ताकि आपको अप्लाइड जूलॉजी का ये पोर्शन इजीली समझ में आ जाए। ये प्रत्येक एग्जाम्स, चाहे नाइन्थ क्लास हो, चाहे टेंथ क्लास हो या ट्वेल्थ क्लास हो या बीएससी या कोई मेडिकल एग्जाम्स हो, सभी में अप्लाइड जूलॉजी के इन टॉपिक्स का महत्वपूर्ण योगदान है और इनमें से क्वेश्चंस हर साल पुटअप होते हैं। तो अप्लाइड जूलॉजी के इस पोर्शन में हम लगभग सारे कल्चर, जिनमें apiculture के अलावा सेरीकल्चर है, पिसीकल्चर है, प्रोन कल्चर है और साथ में पोल्ट्री फार्मिंग है, इन सभी का हम डिटेल से अध्ययन करेंगे। तो आप मेरे चैनल Zoologyclasses को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें और रिंग बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि अप्लाइड जूलॉजी के बचे हुए लेक्चर्स आपको इजीली मिल सकें और समय पर मिल सकें। धन्यवाद। Thanks a lot.